हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी EXAM HELPER में। तो दोस्तों, एक नई भर्ती का अपडेट निकल कर आ रहा है जो कि आपकी LIC की तरफ से ली जा रही है, जिसमें रिक्रूटमेंट ऑफ जूनियर असिस्टेंट, यानी कि जो आपका जूनियर असिस्टेंट की भर्ती है LIC के अंदर, उसकी यहाँ पर भर्ती निकाली गई है। ठीक है, क्या कुछ नोटिफिकेशन बोला गया, चलिए जल्दी से देख लेते हैं कौन कौन एलिजिबल है, क्या वैकेंसी, कितनी वैकेंसी है, कित, कितनी एज मांगी गई है, कितनी फीस रखी गई है, क्या सिलेबस है, क्या एग्जाम पैटर्न आपका रहने वाला है, सारा कुछ आपको डिटेल में देखने वाले हैं। सैलरी आपको कितनी मिलेगी, क्या काम वर्क क्या करना पड़ेगा आपको, पूरा कुछ चलिए इस वीडियो में आप देख लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले नोटिफिकेशन यहाँ पर लिखा हुआ online application are invited from eligible candidate who must be an Indian citizen for selection and appointment as junior assistant. The vacancy are as under. Vacancy कितनी है यहाँ पर, स्टेट वाइज टोटल वैकेंसी है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें 200 है, काफ़ी ठीक ठाक वैकेंसी है। अगर स्टेट वाइज वैकेंसी की बात करें, जैसे अगर मध्य प्रदेश की बात करें 12 है, कर्नाटका में 38 है, और कहाँ पर ज़्यादा है 53, देखिए महाराष्ट्र में 53 वैकेंसी है, इसके अलावा 31 तेलंगाना में है, 17 आपके यूपी में है, और यहाँ पर 38 जो हो गया, और 12 वैकेंसी आंध्र प्रदेश में, जो ज़्यादातर वैकेंसी है। ठीक है, तो ये वैकेंसी आपकी यहाँ पर लिखा हुआ है कि recruitment for the post of junior assistant is based on state wise vacancy and merit. तो यानी कि आप जिस स्टेट में फॉर्म भरेंगे उसी स्टेट में आपकी पोस्टिंग यहाँ पर रहने वाली है। ठीक है, ओके, देखिए यहाँ पर लिखा है vacancy state, state where vacancy exist. Okay, यहाँ पर एक बात और बोली इन्होंने इंपॉर्टेंट है कि the number of vacancies में इंक्रीज और डिक्रीज। ठीक है, इंक्रीज भी की जा सकती है, डिक्रीज भी की जा सकती है। ठीक है, चलिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि आपको काम क्या करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर सबसे पहले बता दिया गया आपको, जब आप as a junior assistant LIC में भर्ती होंगे तो आपको वर्क क्या करना होगा। यहाँ पर लिखा a brief and indicative list of job activities to be carried out by junior assistant is as follows. यानी कि क्या क्या एक्टिविटीज करनी होगी, जिनमें आपका लोन प्रोसेसिंग होगा, फाइल एंड डॉक्यूमेंट का मूवमेंट करना, मैनेजमेंट करना, एंड डॉक्यूमेंट की स्कैनिंग करना, डाटा एंट्री रिलेटेड एक्टिविटीज करना, calling and following up for EMI of regular and default cases. ठीक है, ईएमआई के लिए कॉल करना, other activities related to the recovery department, recovery करना है तो उसके लिए यहाँ पर आपको ये कर सकते हैं। ठीक है, कस्टमर की सर्विसिंग, कैश काउंटर मैनेजमेंट आपको दिया जा सकता है, return of documents, basic marketing marketing जो एक्टिविटीज है वो करवाई जा सकती है आपसे, और any other business related activity appropriate to the line of business conducted by the LIC HFL। ठीक है, तो यहाँ पर ये सारा आपको वर्क करना पड़ेगा, बेसिकली ऑफिशियल वर्क है, थोड़ा बहुत मार्केटिंग का वर्क भी आपसे कराया जा सकता है। ओके, यहाँ पर लिखा टाइम एंड एक्टिविटी शेड्यूल, यानी कि कब से इसके फॉर्म भरना स्टार्ट होंगे, तो फॉर्म भरने जो स्टार्ट होंगे इसके 25 जुलाई, यानी कि आज की डेट से फॉर्म भरना स्टार्ट हुए हैं, तो जल्दी जाइए फॉर्म भर दीजिए। एंड कब होंगे, लास्ट डेट कितनी है, 14 अगस्त रखी गई है। ज़्यादा समय देखिए LIC एक ऐसी संस्था है भाई, 2 से 3 महीने में जॉब दे देती है आपको, एग्जाम कराएगी जॉब दे देगी। देखिए जुलाई चल रहा है अभी, है ना, सितंबर में ही आपका प्री एग्जाम ले लेंगे। ठीक है, जुलाई अगस्त सितंबर में प्री लेंगे और सितंबर अक्टूबर में आपका इंटरव्यू करा लेंगे और नवंबर में आपको ज्वाइनिंग दे देंगे। तो इतनी से जुलाई लगभग खत्म ही है, तो यह चार महीने का प्रोसेस चल रहा है पूरा, ठीक है। हो सकता है कि अक्टूबर में ही आपका सब कुछ निपटा दें ये लोग, ठीक है, बहुत तेज़ी से काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 25 से 14 तक आप फॉर्म भर सकते हैं। एग्जाम के जो कॉल लेटर हैं आप 7 से 14 दिन के बिफोर डाउनलोड कर सकते हैं और टेंटेटिव जो ऑनलाइन एग्जाम उसका होगा, इसका एक ही सिंगल एग्जाम है, वो आपका सितंबर 2024 में होने वाला है। ओके, चलिए यहाँ पर बात कर लें कि आपको सैलरी कितनी मिलेगी। Remuneration for junior assistant CTC कितना मिलेगा पर ईयर का और कितना मंथली आपको मिलने वाला है। The emoluments per month will be in the range of बत्तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार दो सौ, बत्तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार दो सौ के बीच आपकी सैलरी रहेगी। ये डिपेंड करेगा अलग अलग सिटी वाइज, ठीक है, जिसमें आपका इंक्लूड रहेगा basic pay, H R A and other benefits and P F, ठीक है। चलिए, और कंपनी का कंट्रीब्यूशन, ओके। यहाँ पर type one, type two, type three cities है, जिसमें बेसिक पे आपका ट्वेंटी थाउजेंड रहेगा सभी में, एच आर ए यहाँ पर चेंज होगा और जो अदर बेनिफिट्स हैं वो भी यहाँ पर चेंज हो जाएंगे और पी एफ कंट्रीब्यूशन सेम रहने वाला है। टोटल मंथली इनकम देखें, अगर टीयर फर्स्ट सिटीज़ में आपको अगर यहाँ पर जॉब मिलती है तो आपको पैंतीस हज़ार दो सौ रुपये मिलेगा, जिसका सालाना जो सी टी सी रहेगा वो रहेगा चार लाख बाईस हज़ार चार सौ रुपये, जिसमें आपका इन हैंड जो सैलरी मिलेगी पैंतीस हज़ार दो सौ में से शायद ये चौबीस सौ आपका कट जाएगा, तो आपको जो वैकेंसी मिलेगी वो सैलरी मिलेगी इन हैंड वो मिलेगी बत्तीस हज़ार आठ सौ रुपये। वहीं टीयर टू सिटीज़ की बात करें तो यहाँ पर इकतीस हज़ार दो सौ इन हैंड सैलरी मिलेगी और टीयर थ्री की बात करें तो तीस हज़ार इन हैंड सैलरी मिलेगी, बाकी तैंतीस हज़ार टोटल रहेगी और बत्तीस हज़ार चार सौ यहाँ पर टोटल रहने वाली। तो ये आपकी सैलरी रहने वाली, अच्छी खासी सैलरी है, ठीक है। चलिए इसके बाद और देख लेते हैं, in addition to the above mentioned emolument employee will be eligible for mediclaim मिलेगा आपको, ग्रेचुटी मिलेगी, ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम मिलेगा, हाउसिंग लोन मिलेगा, परफॉर्मेंस लिंक्ड इंसेंटिव मिलेंगे। Every year based on quarterly या annual performance employee will be eligible for increment up to ten percent, ten percent आपको यहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, है ना। बट आपको यहाँ पर lease facility and staff quarter facility applicable नहीं होती है जूनियर असिस्टेंट कैडर के लिए। जब आपका प्रमोशन हो जाएगा तो आपको लीज फैसिलिटी या क्वार्टर की जो फैसिलिटी वो भी आपको मिलेगी। प्रोबेशन पीरियड कितना रहेगा आपका, छः मंथ की यहाँ पर प्रोबेशन पीरियड रखी जाएगी, जो कि जिसके बाद आपको यहाँ पर रेगुलर कर दिया जाएगा और इसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है किसी किसी केस में, ठीक है। चलिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं कि क्या क्या डिग्री आपके पास होनी चाहिए। पहले बात कर लेते हैं कि एज कितनी मांगी गई, तो 21 से 28 साल का कोई भी कैंडिडेट इसका फॉर्म भर सकता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की बात कर लें तो ग्रेजुएट मांगा गया मिनिमम एग्रीगेट 60% मार्क्स। अगर आपके ग्रेजुएट में 60% मार्क्स हैं, किसी भी डिसिप्लिन से आपने ग्रेजुएशन किया, B com, B S C, B A, तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद बोला गया computer literacy, operating and working knowledge in computer system is mandatory, ठीक है। ये आपको मैंडेटरी तौर पे आना चाहिए, कंप्यूटर पर आपको काम करना आना चाहिए। Either candidate should have certificate या डिप्लोमा डिग्री इन कंप्यूटर, या इसके अलावा आपको काम करना चाहिए या डिग्री या डिप्लोमा है तो वो भी आपका यहाँ पर वैलिड होगा। वर्क एक्सपीरियंस वालों को यहाँ पर प्रेफर करेंगे। अगर आपके पास किसी कंपनी में आपने काम किया, कहीं भी काम किया तो उसका सर्टिफिकेट है आपके पास, जॉब एक्सपीरियंस है तो उसको उनको यहाँ पर प्रेफरेंस दी जाएगी, ठीक है। कंप्यूटर स्किल्स आप, आपको आनी चाहिए, ठीक है। ये कुछ एलिजिबिलिटी थी, एज कितनी आई है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा गया, ओके।
चलिए यहाँ पर देख लेते हैं कि नीचे और कुछ इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसीजर हम देख लेते हैं कि सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा। तो जूनियर असिस्टेंट होगा, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा आपका कि एक तो आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा, दूसरा आपका इंटरव्यू होगा। दो स्टेज में आपका जो पेपर है वो सिलेक्शन जो है यहाँ पर हो जाएगा। ऑनलाइन एग्जामिनेशन की बात करें इसमें क्या हुआ, तो इसमें देख सकते हैं आप, आपका online examination will be objective type रहेगा, multiple choice of total two hours duration comprising the following section. Total दो घंटे का पेपर होगा, ओनली इंग्लिश में पेपर होने वाला है, इस चीज़ को ध्यान रख लेना। इसमें टोटल आपके पांच सेक्शन होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज पूछा जाएगा चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स, लॉजिकल रीजनिंग पूछी जाएगी चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स, जनरल अवेयरनेस पूछी जाएगी with special emphasis on housing finance industry चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स, न्यूमेरिकल एबिलिटी चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स, कंप्यूटर स्किल चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स। टोटल 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स से पूछे जाएंगे। अगर आप इस पूरे को कंपैरिजन करना चाहें, बस ये वाला सेक्शन हटा दें यहाँ से, तो ये पूरा जो सिलेबस आपका होता है जो आरआरबी का आपका जो पीओ होता है और आरआरबी का जो क्लर्क होता है उसके सिमिलर है, पूरा पूरा डिट्टो वही यहाँ पर एग्जाम होने वाला है आरआरबी पीओ और क्लर्क के जैसा। तो जो लोग आरआरबी पीओ क्लर्क की तैयारी कर रहे थे वो इसका भी फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बट ध्यान रख लेना कि ओनली इंग्लिश में पेपर रहने वाला है, ठीक है। और इसका जो लेवल रहेगा वो जो आरआरबी का क्लर्क है उसके आ, आ, उसके अकॉर्डिंग आएगा, ठीक है। यानी बहुत सिंपल पेपर आने वाला है, बहुत शानदार रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है आपकी निगेटिव मार्किंग भी रखी गई जिसमें वन फोर्थ की zero point two five percent की, ठीक है। चलिए इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद फिर आपका इंटरव्यू होगा। Depending upon the number of vacancy only those candidate who rank sufficiently high in the order of merit based on their respective marks in online examination will be called for interview. यानी कि जितने ज़्यादा आप मार्क्स लेके आएंगे उससे एक मेरिट आएगी, उसके आधार पर आपको इंटरव्यू के लिए यहाँ पर मिलाया जाएगा। और जो आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी वो फाइनल मेरिट लिस्ट होगी। Selection of candidate will be done on the basis of combined marks of online examination as well as interview. यानी कि इंटरव्यू भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन, दोनों के मार्क्स यहाँ पर जुड़ने वाले हैं, ओके, ये हो जाएगा। इसके अलावा एक मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, छोटा सा होता है वो तो नॉर्मल होता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कैसे अप्लाई कर सकते हैं इसकी LIC की वेबसाइट पर जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। फोटोग्राफ वगैरह किस तरीके से लगाना है यहाँ पर देख सकते हैं। एप्लीकेशन फीस की बात कर रहे हैं, फीस कितनी रखी गई है, तो जूनियर असिस्टेंट के लिए सभी कैटेगरी के लिए यहाँ पर आठ सौ रुपये फीस रखी गई है और उस पर जीएसटी लगेगा अट्ठारह परसेंट। जीएसटी तो सब पर ठोक दो, सब पर ठोक दो, साला स्टूडेंट से भी जीएसटी लो तुम लोग, है ना। सही है, सही कर रहे हो भाई, बहुत सही कर रहे हो, ठीक है। चलिए जीएसटी के ऊपर दो वर्ड लिख देना नीचे कमेंट में, है ना, अपने अकॉर्डिंग। एप्लीकेशन के लिए रजिस्ट्रेशन आप यहाँ से कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। पेमेंट ऑफ फीस का है यहाँ पर, यहाँ पर कॉल लेटर किस तरीके से आएगा मैंने बता दी, सात से चौदह दिन पहले आ जाएगा। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन ये है, बायोमेट्रिक होगा आपका वहाँ पर। और ऑनलाइन एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो सेंटर मैं आपको दिखाता हूँ, तो सेंटर कुछ इस प्रकार है। छत्तीसगढ़ में देख सकते हैं रायपुर, भिलाई नगर में, मध्य प्रदेश में आपका भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, उज्जैन। ग्वालियर में रहता हूँ तो सेंटर है ही वहाँ पर, है ना, सेंटर तो वही जहाँ मैं रहता हूँ तो ठीक है। तो बाकी के आप देख सकते हैं आपकी सिटी में कितने कितने यहाँ पर एग्जाम सेंटर दे रखे हैं। इंटरव्यू सेंटर की बात कर लें तो the interview centre will be intimated To the shortlisted candidate called for interview at the later stage. No request for change of center या venue date and time for interview shall be entertained, expenses इनका, ठीक है। तो इंटरव्यू के लिए जो सेंटर होगा वो बाद में दिया जाएगा जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। वो LIC डिसाइड करेगी कि कहाँ पर आपको ये देना है, ठीक है। तो ये कुछ इसमें इंपॉर्टेंट डिटेल थी, लगभग ऑलमोस्ट मैंने आपको सभी डिटेल यहाँ पर बता दिए। इसके अलावा भी अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसका आंसर दे दूंगा। और कोई भी डाउट है तो कर लिए, ठीक है। पूरा कुछ मैंने बता दिया यहाँ पर, और कुछ जानकारी चाहिए तो आप मुझे बता देना। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, और इसी तरह की गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट के लिए हमारे जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।